हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को Sonic santash यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम इस वीडियो में फिलअप करेंगे bank of India की फॉर्म को। अकाउंट ओपन करने के लिए bank of India में सबसे पहले इस फॉर्म को भरना पड़ेगा। तो चलिए इस वीडियो में बने रहिए, सही तरीके से फिलअप करके दिखाऊंगा इस वीडियो में। पहले आपको यहाँ ब्रांच जो लिखा गया है वहाँ पर ब्रांच लिखना है, कौन सा ब्रांच है आपका बैंक का, कौन सा ब्रांच है वो मैं लिख दिया यहाँ पर। उसके बाद डेट लिखना है आपको, कौन सा तारीख को आप ये फॉर्म डिपॉजिट करेंगे उसी तारीख लिखना। फिर यहाँ मैं हज़ार रुपये से ये अकाउंट ओपन करना चाहता हूँ, तो इसलिए मैं यहाँ हज़ार रुपये दे दिया, वन थाउजेंड लिख दिया। फिर नेक्स्ट आ जाना टाइप ऑफ अकाउंट जो है यहाँ पर saving bank, current, fix deposit दिया गया है। तो मैं अभी सेविंग कर रहा हूँ, saving account, तो मैं सेविंग पे क्लिक किया। फिर यहाँ पर आप आ जाना है आपको, यहाँ पर मिस्टर मिसेस आपका जो भी है यहाँ आपको दे देना है, मैं दे दिया। फिर फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और यहाँ सर नेम दे देना है आपको, लास्ट नेम। और इसके बाद आपको यहाँ पर फीमेल एप्लीकेंट के लिए, अगर ये फीमेल एप्लीकेंट इस फॉर्म को भर रहा है तो यहाँ पर उसका नाम सब कुछ दिया जाएगा। फिर जेंडर आपका मेल फीमेल जो भी है, तो मेल में मेल हूँ दे दिया मैं। फिर डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ देना पड़ेगा, डेट मंथ ईयर्स। फिर पान कार्ड का नंबर यहाँ पर देना पड़ेगा। अगर आपके पास पान कार्ड नहीं है अभी तो फॉर्म सिक्सटी और सिक्सटी वन भरना पड़ेगा, यही यहाँ पर ही है, तो आगे देखेंगे वो सब। फिर आपको नीचे जाना है, मैरिटल स्टेटस दिया गया है, आप मैरिड या अनमैरिड है, मैं अनमैरिड हूँ। फिर नेशनलिटी आपको दे देना है इंडियन। फिर ऑक्यूपेशन आप बिजनेसमैन, स्टूडेंट जो भी हो, मैं स्टूडेंट हूँ अभी तो स्टूडेंट दे दिया। रिलेशनशिप विथ फर्स्ट एप्लीकेंट, तो यहाँ पर सेल्फ ही होगा, मैं सेल्फ लिख दिया हूँ मेरा। फिर यहाँ फादर नेम, स्पाउस नेम, तो मैं फादर का नाम दे दिया। फिर यहाँ मदर नेम देना होगा, मदर फुल नेम दे दिया हूँ। फिर यहाँ पर आ जाना है आपको, माइनर है तो माइनर पे टिक कीजिए, सिटीजन, स्टाम्प, पेंशनरी जो भी है। मैं अभी यहाँ पर अगर माइनर है तो माइनर पे आप दीजिए, मैं अभी जनरल कर कर रहा हूँ। फिर यहाँ पर आपको नेम ऑफ गार्डियन, माइनर है अगर एप्लीकेंट तो यहाँ पर गार्डियन का नाम देना पड़ेगा। और, और यहाँ पर रिलेशन टिक कर लेना है, माइनर का रिलेशन क्या है, फादर मदर जो भी है रिलेशन टिक सिलेक्ट करना है। फिर आपको यहाँ पर आ जाना है। फैसिलिटी क्या क्या चाहिए, चेकबुक चाहिए तो यहाँ टिक कर दीजिए। पासबुक रिक्वायर्ड है, हाँ। उसके बाद एटीएम कार्ड भी हमें चाहिए तो ये सब टिक कर दिया। फिर नेक्स्ट पेज में जाएंगे, ये इधर दिया गया है एड्रेस दिया गया है परमानेंट और लोकल एड्रेस। यहाँ पर फर्स्ट सेकंड थर्ड एप्लीकेंट दिया गया है। तो मैं फर्स्ट एप्लीकेंट सिंगल अप्लाई कर रहा हूँ तो ये मैं दे दिया मेरा एड्रेस। फिर district, state, pin code, telephone number, mobile number, email ID दे दिया मेरा सब कुछ। ये आपको डेमो के लिए दिखा रहा हूँ इसलिए मैं दिया हूँ ऐसा। फिर सेकंड एप्लीकेंट के लिए ये भरना पड़ेगा अगर जॉइंट अकाउंट है तो। कम्युनिकेशन एड्रेस मेरा सेम है इसलिए मैं यहाँ डू कर दिया। अगर आपका अलग-अलग है तो यहाँ पर भरना पड़ेगा। फिर आपको नेक्स्ट आना है, ये जो दिया गया है resident outside India for tax purpose, तो आप अगर इंडिया से बाहर रह रही हो, बाहर हो तो ये फिलअप करना पड़ेगा टैक्स के लिए। अगर इंडिया में ही हो तो ये इसको भरना नहीं है, छोड़ देना है। फिर यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स आ जाना है। डॉक्यूमेंट्स में यहाँ फ़ोटो आईडी दिया गया है और एड्रेस प्रूफ आईडी आइडेंटिटी, तो यहाँ पर टाइप मैं पान कार्ड अभी दे रहा हूँ, आप आधार कार्ड भी दे सकते हैं। इसके बाद नंबर लेना है, यहाँ एड्रेस प्रूफ में आधार कार्ड दे दिया, यहाँ आपका नंबर दे देना है। मैं अभी डेमो के लिए ये सब दिखा रहा हूँ। फिर आपका आधार नंबर यहाँ पर देना है। फिर नेक्स्ट पेज, नेक्स्ट पेज में देखेंगे ये डिक्लारेशन दिया गया है। तो यहाँ पर डिक्लारेशन में we do not enjoy any credit facility with other banks, तो मैं अभी क्रेडिट कार्ड का फैसिलिटी अदर बैंक से नहीं ले रहा हूँ इसलिए टेक किया। अगर आप यूज कर रही हो अदर बैंक से क्रेडिट फैसिलिटी, क्रेडिट कार्ड का फैसिलिटी, तो वो जो नीचे दिया गया है यहाँ पर टिक करना है। और टिक करने के बाद मैं अभी नहीं के, मैं ऊपर वाला ही टिक कर रहा हूँ। अगर नीचे में टिक करोगी तो ये जो है इस बॉक्स को फिलअप करना पड़ेगा। फिर ये ऑप्शनल है, इसको छोड़ देना है। फिर आपको नेक्स्ट आ जाना है नीचे, यहाँ, यहाँ पर आपका नाम लिखना है। फिर यहाँ पर सिग्नेचर कर देना है आपको। फिर यहाँ पर आपका फ़ोटो एक अटैच करना होगा। अगर सेकंड एप्लीकेंट थर्ड एप्लीकेंट के लिए है, जॉइंट अकाउंट है, तो यहाँ पर उनका सिग्नेचर रहेगा। फिर आपको ये छोड़ देना है, इसको कुछ नहीं करना है। फिर next page term and condition दिया गया है और ये आप टर्म एंड कंडीशन को आप पढ़ सकते हो। और पढ़ने के बाद सबसे नीचे यहाँ पर दिया गया है एक बॉक्स, यहाँ पर आपको सिग्नेचर कर देना है फर्स्ट एप्लीकेंट। अगर सेकेंड एप्लीकेंट है तो सेकेंड एप्लीकेंट का भी चाहिए। मैं अभी सिंगल हूँ तो यहाँ पर टिक कर दिया, सिग्नेचर कर दिया। फिर आपको नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं फॉर्म सिक्सटी और सिक्सटी वन दिया गया है। ये जिसका पास पान कार्ड नहीं है वो फिलअप करेंगे। तो फॉर्म सिक्सटी में दिया गया है, अगर आप टैक्स पे कर रही है तो यस करना, वरना नो करना। ठीक है, मैं अभी टैक्स नहीं पे कर रहा हूँ तो नो नो पे क्लिक किया। यहाँ पर फिर किस रीजन से आपका पान कार्ड नहीं है, मैं एन ए दिया, मतलब नॉट अप्लाइड, मैं अभी तक अप्लाई नहीं किया हूँ। उसके बाद आपको यहाँ आ जाना है सिक्स फॉर्म सिक्सटी वन। अगर आपको इनकम सिर्फ ओनली एग्रीकल्चर इनकम है ओनली, इसलिए आप टैक्स पे नहीं कर रहे हैं तो ये सब भरना पड़ेगा, वरना इसको आप छोड़ दो। तो मेरा इनकम अभी अदर भी इनकम सोर्स है तो मैं अभी इसको छोड़ रहा। फिर यहाँ नॉमिनी फॉर्म है, नॉमिनेशन फॉर्म है। नॉमिनी आपको जिस आप जिसको रखना चाहते हो ये उसके लिए भरना पड़ेगा उसका डिटेल्स। तो पहले आप यहाँ पर आपका नाम दीजिए, नाम देने के बाद यहाँ ब्रांच नाम दे दीजिए, किस बैंक में किस ब्रांच में आप ओपन करना चाहते हैं, यहाँ ब्रांच का नाम। उसके बाद नेम ऑफ नॉमिनी, नॉमिनी का नाम यहाँ पर लिखना है, एड्रेस लिखना है नॉमिनी का। उसके बाद रिलेशन, रिलेशनशिप डिपॉजिटर के साथ रिलेशन क्या है यहाँ पर दे देना है। मैं फादर को रख रहा हूँ इसलिए फादर, फिर एज देना है। और उसके बाद अगर आपका नॉमिनी माइनर है तो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ उसका लिखना पड़ेगा। फिर यहाँ अगर नॉमिनी माइनर है तो फिर यहाँ पर किसी को अपॉइंट करना पड़ेगा। फिर ये सब आपको छोड़ देना है और कुछ नहीं भरना है। और ये दिया गया है, ये अगर इलिटरेट कोई व्यक्ति है अंगूठा छाप तो इसके लिए विटनेस दो ठो चाहिए, वरना ये सब जो थोड़ा सिग्नेचर जानता है उसके लिए ये कुछ नहीं है, छोड़ देना है। और ये कंप्लीट हो गया है हमारा फॉर्म, देख सकते हैं ये कंप्लीट हो गया है हमारा फॉर्म। तो अभी आपको जिस ब्रांच में ओपन करना चाहते हैं उसी ब्रांच को आपका सब डॉक्यूमेंट्स लेके जाना पड़ेगा। आपका आधार कार्ड है, क्वालिफिकेशन जो भी है आपको लेके जाना पड़ेगा, पासपोर्ट साइज फ़ोटो। तो फ्रेंड्स आज का था ये एक छोटा सा वीडियो, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।